नमस्कार दोस्तों, the fact time में आपका स्वागत है। Saint doctor Gurmeet Ram Rahim Singh ji Insan का रियल फैक्ट क्या है, ये आप तक पहुंचाने के लिए हम एक्चुअली लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं, लोगों से जानते हैं उनका क्या कहना है सेंट डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा के बारे में, व डेरा सच्चा सौदा के बारे में। लेकर चलते हैं लोगों के बीच में, सीधी चर्चा आपके सामने। नमस्कार मैम, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम चरणजीत इंसा है जी।
चरणजीत इंसा जी, डेरा सच्चा सौदा को कब से जानते हो आप?
हम जी सन 1993 नाम लिया था। सबसे पहले मैंने ही नाम लिया था हमारे परिवार में से। तो उसके बाद हमारी तो ऐसी लगन लगी ऐसी कि जैसे हम सेवा पे जाते, satsang पे जाते, कोई भी satsang हम नहीं छोड़ते थे। जैसे जैसे पिताजी के वचन सुनते वैसे वैसे ही हमारे घर में इतनी बरकतें, क्योंकि हमारा परिवार एक गरीब परिवार था बहुत ही। तो जैसे ही हम सच्चा सौदा डेरा से जुड़े तो ऐसी मालिक की मेहर हुई कि हमारे घर में बरकतें आने शुरू होगी और बच्चे भी इधर जुड़ते गए और हम जैसे भी रिश्तेदारों को बताते रिश्तेदार भी साथ साथ जुड़ते गए और हम हर satsang में जाते हैं। पिताजी ने हमें पता नहीं कितना कुछ सिखाया है, क्योंकि पिताजी ने मानवता भलाई के इतने कार्य किए हैं जो कि 134 कार्य हैं मानवता भलाई के, जो कि सारी साध संगत दिन रात कर रही है। और हमने बहुत कुछ सीखा है पिताजी से कि वो बयान नहीं कर सकते जो हमने सीखा है।
आप एक महिला हैं, आप वहाँ कैसे, आप वहाँ का माहौल कैसे बताएंगी, कैसा है आश्रम का माहौल?
आश्रम का माहौल तो ऐसे है कि दुनिया भर में एक मिसाल है आश्रम का जो माहौल है। वहाँ हर एक को शरण दी जाती है, किसी के साथ कोई भी ऐसा कोई कार्य नहीं किया जाता कि जो किसी की मानसिक रूप से उसको प्रताड़न करे या उसको दुखदाई दुख पहुँचाए। डेरा सच्चा सौदा एक खुली किताब है जिसमें कोई भी जाति धर्म के जा सकते हैं और वहाँ रह सकते हैं, बैठ सकते हैं, खा सकते हैं, satsang सुन सकते हैं। क्योंकि पिताजी ने इतनी बुराइयां छुड़ाती, जैसे नशा छुड़वाया युवाओं का, जैसे महासफाई अभियान पिताजी ने करवाए कि वो कोई नहीं कर सकता आज तक और ना किसी ने किए हैं। जैसे कन्या भ्रूण हत्या के बारे में और तो और जल संरक्षण के बारे में भी पिताजी ने इतना दिन रात किया कि हर एक को समझाया और बताया। यानी कि क्या क्या बताएं कि 134 मानवता भलाई के कार्य हैं जो पिताजी ने करवाए हैं। कोई भी संस्था ऐसा कार्य ना तो आज तक किसी ने किया है और ना ही कर सकती है। गुरुजी ने इतना कुछ सिखाया है कि कहने सुनने से परे है। क्यों
गुरुजी के बारे में क्या जानते हो, उनके नेचर के बारे में?
गुरुजी तो खुद खुदा हैं। गुरुजी के बारे में गुरुजी ने तो जैसे ये अपना शाही बेटियां बसेरा बनाया, जो लोग बेटी को जन्म देना ही नहीं चाहते थे, बेटी को घर में रखना ही नहीं चाहते थे, उनको अपनी में गोद में लिया, उनको पाला पोसा, जवान किया और पढ़ाया लिखाया और इंटरनेशनल तक उनके गेम भी करवाए। और इससे ऊपर गुरुजी का नेचर क्या दुनिया देखेगी, क्या सुनेगी? गुरुजी को कोई आके देखे तो सही।
क्या दुनिया ने कोई सामने बताया तो सही भी गुरुजी का किसने बुरा देखा है? कोई एक भी बंदा, अगर एक भी बंदा कोई ये बता दे कि गुरुजी का हमने ये बुरा काम देखा है, तो हम सिर कटवाने की शर्त लगाते हैं उनके साथ। कोई आए तो सही सामने।
आज आपका इतना विश्वास, लेकिन उनके ऊपर बहुत सारे आरोप लगाए जा रहे हैं, क्या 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 कहोगे आप उसके बारे में?
ये तो जी देखो, जैसे ड्रग माफिया हैं, नशे वाले हैं, ये जिनके कारोबार ठप हो गए उनके कारण उन्होंने दुनिया को सुधारा और उनके कारोबार ठप हो गए, वो सहन नहीं कर पाए। वही तो चंद लोग हैं, चंद लोग गधे हैं वो जो ये काम कर रहे हैं। बल्कि सामने आए संगत के या सामने किसी एक बंदे के सामने आके ये प्रूफ तो करें भी गुरुजी का नेचर गलत है या गुरुजी गलत है। हमने तो नहीं देखा, हमने तो 30 साल हो गए दिन रात वहीं रहते हैं, सेवा करते हैं, satsang पे जाते हैं, हमारे छोटे छोटे बच्चे जाते हैं, हमने तो कुछ नहीं देखा वहाँ गुरु का। पता नहीं इनको क्या मिल रहा है, ये पैसे खा खा के सब कम कर रहे हैं।
ऐसा गुरुजी को ही क्यों टारगेट किया गया?
गुरुजी को टारगेट तो उन्होंने करना था, क्योंकि उनके दुकानें बंद होगी, जो ये नशा माफिया हैं जिनके इतने इतने करोड़ों रुपए उनकी आमदन थी वो बंद होगी, तो वो क्या करेंगे? और गुरुजी को ही तो बनाएंगे टारगेट, और क्या करेंगे वो? तो ये तो सच है, सच तो एक दिन सच का सूरज जरूर चढ़ेगा, गुरुजी जरूर आएंगे, हमारी संगत के बीच में आएंगे और हमें फिर दोबारा समझाएंगे। पहले तो हमारा इतना विश्वास कि हर पल हमारे साथ ही रहते हैं, क्योंकि वो खुद खुदा हैं, वो आम इंसान नहीं हैं।
आज कितने लोग उनके साथ खड़े हैं?
आज 6 के 7 करोड़ जितनी भी संगत है सारी की सारी गुरुजी के साथ खड़ी है। कोई भी एक बंदा टस से मस नहीं हुआ। ये जो 4-5 जो गधे हैं जो बाहर निकले हैं, इनके बिना सारी की सारी संगत गुरुजी के साथ है और दिन रात सिमरन कर रहे हैं, सेवा भी कर रहे हैं और दरबार भी जा रहे हैं। सारी की सारी संगत गुरुजी के साथ है इस टाइम, कोई भी बाहर नहीं गया गुरुजी से। और पूरा विश्वास है, पूरी संगत को पूरा विश्वास है गुरुजी पे ऊपर।
और गुरुजी ने देश के हित के लिए क्या काम किया है?
देश के हित के लिए गुरुजी ने क्या क्या नहीं किया। 100 मानवता भलाई के 134 कार्य हैं, वो सारे देश के हित में तो हैं। सफाई अभियान हो गया, जल संरक्षण हो गया, कन्या भ्रूण हत्या हो गया, प्रदूषण का हो गया, कौन कौन सा गिन के सुनाएं। ये सारे तो गुरुजी ने देश के हित के लिए किए हैं, और किस लिए किए हैं?
आज 3 साल से ऊपर हो गए हैं अब गुरुजी को, समाज में नहीं है वो, तो समाज के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है जब से वो नहीं है?
हाँ जी, देखो जी, समाज तो पहले ही वैसा था और अब भी वैसा है, पर जो साथ संगत है उनका दृढ़ विश्वास है और विश्वास ही रहेगा उनके लिए। उनके गुरु उनके साथ ही है, उनको कोई असर नहीं है भी चाहे गुरु जी सुनारियाँ हैं चाहे धाम में हैं, उनके तो पल पल ज़्यादा करिश्मे हो रहे हैं, बल्कि पहले से ज़्यादा करिश्मे हो रहे हैं लोगों के साथ। वो कार्य हो रहे हैं जो जो करने सुनने से परे हैं। एक एक गिनाए ना तो पता कितने दिन चल जाएं, कितने दिन लग सकते हैं एक एक करिश्मा सुनाए तो अगर संगत का। तो दुनिया का क्या है, दुनिया तो भौंक के 4 दिन चुप हो जाएगी, पहले भी चुप होगी अब भी हो जाएगी। दुनिया को क्या है, दुनिया को तो किसी गुरु पीर ने नहीं सुधारा आज तक। कितने गुरु पीर आए पीछे, क्या क्या नहीं उनके साथ हुआ। तब दुनिया ये कहाँ थी जब श्री गुरु गोबिंद सिंह के बेटे मरवाए, नीहों में चढ़ाए, तब ये दुनिया कहाँ थी? जब श्री गुरु नानक को जेल में बिठाया, चक्कियाँ पिसवाई, तब ये दुनिया कहाँ थी? दुनिया तो जब अच्छाई और सच्चाई की लड़ाई होती है तो वो बुराई वाले नुमाइंदे साथ ही होते हैं, उनको कोई नहीं रोक सकता।
जैसे गुरुजी समाज में नशा दूर करते थे, काफ़ी लोग नशा छोड़ने आते थे हर महीने, तो अब वो चीज़ नहीं हो रही है, तो इससे समाज में क्या प्रभाव पड़ रहा है?
समाज में प्रभाव तो देखो, आज घर घर में नशा हो रहा है। पहले तो पंजाब का था, अभी इतनी इतनी रोज़ सुनते हैं इनमें अखबारों में भी, आज इतने क्वांटल पोस्त पकड़ा गया, इतने फीम पकड़ी गई, इतना चिट्टा पकड़ा गया जी। ये सब गुरु जी के ना होने का कारण है। नहीं तो गुरु जी की satsang सुनते थे, संगत में लानते पड़ती थी, संगत में सुधार था। तो अब देख लो, पंजाब छोड़ के हरियाणा भी नशे में लिप्त हो रहा है। एक घर में, घर घर में नशा हो रहा है, बच्चे बच्चे में नशा हो रहा है, छोटे से लेके बड़े तक नशे के वो बन रहे हैं। तो समाज तो खोखला हो रहा है दिन रात पिताजी के ना होने के कारण।
जरूरत है समाज को गुरुजी की?
बहुत ज़रूरत है गुरु जी को, तो इतनी ज़रूरत है, इतनी ज़रूरत है कि हम बयान नहीं कर सकते। गुरु जी तो एक एक पल गुरु जी का हमारे लिए इतना अनमोल है, इतना अनमोल है कि उसकी कीमत भी नहीं है। गुरु जी की बहुत ही ज़रूरत है इस समाज को, पर अगर समाज समझे तो ना।
क्या मांग करोगे सरकार से गुरुजी के लिए?
हम तो सरकार से यही मांग करेंगे कि जल्दी से जल्दी गुरु जी को भेज दें, रिहा करें और बाइज्जत रिहा करें जितना भी जल्दी हो सकता है। नहीं तो ये समाज इतना खोखला हो जाएगा, इतना खोखला हो जाएगा, किसी के संभाला नहीं संभलेगा। हम तो यही अपील करेंगे, यही बोलेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद चरणजीत जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये वो लोग हैं जो 30 से 40 सालों से डेरा सच्चा सौदा के साथ जुड़े हैं। किस तरीके से ये लोग कह रहे हैं कि सेंट डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा के ऊपर झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं, उनको झूठा फंसाया जा रहा है। आखिर क्यों इस तरीके से किया जा रहा है? आप लोग भी सोचिए, एक तरफ सूत्र, एक तरफ एक्चुअली लोग जो बहुत नज़दीक से डेरा सच्चा सौदा को जानते हैं, सेंट डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा को जानते हैं, बहुत काफ़ी समय तक वहाँ पर जाते रहे हैं, दिन रात वहाँ पर गुजारते रहे हैं। खासकर महिलाएं आपके सामने आकर बोल रही हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा लगातार चैनलों में दिखाया गया। आखिर क्यों एक संत व डेरा सच्चा सौदा को बदनाम किया गया? ये सवाल आपके लिए, खुले दिमाग से सोचकर अपनी राय जरूर डालेगा कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए the fact.